First intimate innerwear brand to pioneer in innerwear industry. 50 years of excellence. Most trusted innerwear brand. This is VIP. जो लीक से हटकर अपनी पहचान बनाते हैं या कुछ नया करने की चाहत से आगे बढ़ते हैं, उनको कामयाबी जरूर मिलती है। ऐसी ही शुरुआत है VIP Clothing Ltd की। हाइबो हिंदुस्तान और फिर मैक्सवेल के नाम से शुरू हुआ वीआईपी का सफर कई मंजिलों पर सफलता हासिल करते हुए लगातार आगे बढ़ रहा है। वीआईपी, फ्रेंची, फीलिंग्स, लीडर और ब्रैड जैसे ब्रांड्स की मार्केट में आज एक खास पहचान है। इनरवियर के साथ company polo T shirts, comfort wear, sports wear का भी प्रोडक्शन करती है। कस्टमर्स को क्वालिटी और कंफर्ट देने के साथ स्टाइल स्टेटमेंट पर भी वीआईपी क्लोथिंग की खास पकड़ है। कंपनी के सभी प्रोडक्ट्स Make in India की स्ट्रेटेजी पर खरे उतर रहे हैं।
वीआईपी के नाम से शायद ही कोई अनजान हो। इनरवेयर में सबसे पसंदीदा और कंफर्ट का नाम है वीआईपी। जय कुमार पठारे और उनके दोस्त एलजे रेड्डी ने 1971 में मैक्सवेल इंडस्ट्रीज की शुरुआत की। दोनों ही इनरवेयर इंडस्ट्री में नए थे, लेकिन उनकी सोच और भरोसे की बदौलत इस कंपनी की नींव रखी गई। ये जय कुमार पठारे का विजन ही था जिससे ब्रांड वीआईपी को पहचान मिली। उनके डेडिकेशन और हार्ड वर्क की बदौलत VIP Clothing Ltd का इनरवेयर इंडस्ट्री में आगाज हुआ। VIP Clothing Ltd को इतनी ऊंचाइयों तक ले जाने का श्रेय जाता है पठारे ब्रदर्स को, सुनील पठारे और कपिल पठारे। सुनील पठारे कंपनी के चेयरमैन और एमडी हैं और कपिल पठारे कंपनी के डायरेक्टर हैं। मात्र 21 साल की उम्र में दोनों भाइयों ने कंपनी की कमान संभाली और आज इंडस्ट्री में कंपनी को सबसे विश्वसनीय ब्रांड्स की लिस्ट में पहुंचा दिया है। तो चलिए मुलाकात करते हैं कंपनी के सीएमडी सुनील पठारे से।
सुनील फैशन और अपैरल इंडस्ट्री में एक जाना माना नाम है। सुनील मेड इन इंडिया को खासा प्रमोट करते हैं और इनकी कंपनी के सभी products made in India tag के साथ ही बनते हैं। सुनील का मानना है कि ब्रांड आपकी सोच का प्रतिबिंब होता है, इसलिए इसे मात्र एक ब्रांड के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए। चलिए मुलाकात करते हैं सुनील पठारे जी से और शुरू करते हैं हमारा आज का Voice What presents Inspirational Brands and Leaders Make in India. Sir, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
सर, मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि आपने किस तरह से VIP Clothing Ltd को कम्प्लीटली ट्रांसफॉर्म किया, इस सफ़र का अनुभव कैसा रहा और मैक्सवेल इंडस्ट्रीज से VIP Clothing Ltd में बदलने के पीछे कोई खास वजह?
और तो देखा जाए तो 1971 में ये हाइबो हिंदुस्तान के नाम से ये फर्म स्टार्ट हुई थी। फिर जो जर्नी हमारी स्टार्ट हुई उसको हमने मैक्सवेल इंडस्ट्रीज़ में कन्वर्ट किया और आज ये VIP Clothing के नाम से इसको 51 इयर्स पूरे हुए हैं। और जो ट्रांसफॉर्मेशन की बात करें कि 51 इयर्स में अगर जो कोई भी ब्रांड इंडिया में अगर जो इतने सारे ब्रांड्स देखेंगे तो बहुत कम ब्रांड्स रहते हैं जो 51 इयर्स में ट्रांसफॉर्म हुए रहते हैं और वीआईपी उसमें से एक है। अगर जो ट्रांसफॉर्मेशन की बात करें तो ये एक कमोडिटी की तरह से जब हमने स्टार्ट किया था 1971 में, तो अंडरगारमेंट्स एक कमोडिटी की तरह बेचा जाता था इंडिया में और उसे एक ब्रांडेड सेगमेंट में लाने का जो श्रेय है वो हमारे इस कंपनी ने लिया था। जैसे जैसे कंपनी बढ़ते गई, काफ़ी लोग बढ़ते गए। वडाला के मैं बॉम्बे में जो वडाला है वहाँ से ये एक 50 बॉक्सेस से लेके 6 लाख बॉक्सेस का जो सफ़र है पर मंथ सेलिंग का, ये वहाँ से मैं कहूँगा तय हुआ। और इसमें जितने भी लोग जितने जुड़े हैं 50 साल में, ये सभी का श्रेय जाता है। आज ट्रांसफॉर्मेशन के तौर पे अगर जो देखा जाए तो कंपनी ने पूरी जो ट्रांसफॉर्मेशन हुई है पूरे मॉडर्न एज के लिए पूरी ट्रांसफॉर्म हुई है। कम्प्लीटली एस ए पी सिस्टम्स के ऊपर हमारी कंपनी ट्रांसफॉर्म हो चुकी है। फील्ड असिस्ट सॉफ्टवेयर जो हमारे सेल्स फील्ड के लिए लगती है, वो सॉफ्टवेयर्स के ऊपर हमने ट्रांसफॉर्म किया है। डिस्ट्रीब्यूटर मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर DMS के नाम से डिस्ट्रीब्यूशन मैनेजमेंट जो हम लोग सप्लाई चेन मैनेजमेंट के लिए करते हैं उसके ऊपर हमने पूरी निर्भर की है। तो इस तरह से काफ़ी ट्रांसफॉर्मेशन में हम लोग ने इसे श्रेय लिया है, मैं कहूँगा।
सर, कोविड के समय की बात करें, कई सारी कंपनीज को, बिजनेसेस को लॉस हुए, कुछ बंद भी हुई, लेकिन उस वक्त आपकी कंपनी पर कोविड का क्या असर रहा, आपके बिजनेस पे क्या असर रहा और अपनी कंपनी और एम्प्लॉयज़ के लिए आपने क्या स्टेप्स लिए?
मैं कहूँगा जब कोविड आया, फर्स्ट वेव जब आया तो डेफिनेटली सभी के मॉरल्स और डाउन थे। इफ़ेक्ट पूरे इंडस्ट्री के ऊपर सभी के ऊपर पड़ा था। लेकिन खास करके अगर जो हमारी इंडस्ट्री देखी जाए तो डिफ़िकल्टीज आई, ज़रूर आई, चैलेंजेस बहुत थे हमारे सामने भी। आ, लेकिन अगर जो डिफ़िकल्टीज़ के बारे में बात करूँगा, प्रोडक्ट सेलिंग के बारे में बात करूँगा, तो ये एक ऐसी कैटेगरी थी जिसका कंजम्पशन घर में भी बैठे-बैठे हमारा कंजम्पशन कम नहीं हो रहा था। तो जिस, जिस तरह से फूड इंडस्ट्री की जो कंजम्पशन थी, तो गारमेंट इंडस्ट्री में एकमात्र अंडरगारमेंट एक ऐसी इंडस्ट्री जिसका कंजम्पशन और एथलीजर वेयर, ये दोनों के कंजम्पशन बहुत ही खूब से थे, तो डिमांड ज़रूर थी। हाँ, रिटेल लॉकडाउन बंद होने के कारण काफ़ी चैलेंजेस हमें कुछ महीने तक आ, हमें भी थी, या फैक्ट्री को स्टार्ट करने के जो चैलेंजेस थे ये हमारे इंडस्ट्री को भी आए। बट ये इसका एडवांटेज हमें ये हुआ कि जो इनोवेशन के तौर पे हमने जो एक मास्क जिसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत थी देश को, वो हम मैन्युफैक्चर कर पाए, क्योंकि हमारे पास सारा रॉ मटेरियल फैक्ट्री के अंदर मौजूद था। वर्कमैनशिप क्योंकि हमारे डॉर्मेट्री में फैक्ट्री के अंदर ही रह रहे थे, तो हमें वो बैच हमारे पास मौजूद था। तो ऐसे चैलेंजेस के दौर पे हमने बोलते ना कि हमारे जो डिज़ाइनर्स बॉम्बे में जो घर में बैठे थे और हमारा हम, हम, हम लोग भी घर के अंदर जो लॉकडाउन में थे, तो अप्रूवल सिस्टम सारे एक नए तौर के ऊपर, पैंडेमिक के तौर के ऊपर एक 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 ये भी एक सीख थी, मैं कहूँगा पैंडेमिक पॉजिटिव सीख ये थी कि काम हम कर पाए इस तरह से भी। मैं कहूँगा कि ये इंडस्ट्री कंजम्पशन वाइज कभी कम नहीं हुई, आ, लेकिन challenges definitely at all levels, फिर वो हमारा हेड ऑफिस में हो या हमारे डिस्ट्रीब्यूटर लेवल्स के ऊपर, हर जगह चेक करना पड़ा कि किसकी तबीयत कैसी है इन डिस्ट्रीब्यूटर, बिकॉज हमारे जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है about 560 distributors across country, हर एक डिस्ट्रिक्ट में uh, जो डिस्ट्रीब्यूटर्स है uh, उनका मॉरल डाउन था, वो उनके घर में घबराहट थी, तो या सेल्स टीम को जो हमारे जो फैमिली मेम्बर्स उनके रहते थे वो बाहर नहीं जाने के लिए एक चैलेंजेस देते थे। तो इस तरह के चैलेंजेस डेफिनेटली पैंडेमिक के तौर पे मेरे ख्याल से सभी इंडस्ट्री ने फेस की थी, बट कंजम्पशन के तौर पे हमारी इंडस्ट्री को मैं कहूँगा कि बेनिफिट डेफिनेटली रहा।
सर, मेक इन इंडिया की बात करें तो ये पीएम मोदी की एक फ्लैगशिप स्कीम है जो उन्होंने 2014 में लॉन्च की थी, लेकिन VIP Clothing एक ऐसा ब्रांड है जो शुरू से ही मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स को प्रमोट करता है। आप सारे प्रोडक्ट्स इसी टैग के साथ बनाते हैं, तो इस पे आपका क्या कहना है? क्या वाकई ये भारत के लिए एक बदलाव वाली सोच रहेगी?
डेफिनेटली यस, और इसके तरफ मैं बहुत ही पॉजिटिव तरीके से देखता हूँ। 1991 में जब मैंने कंपनी ज्वाइन की थी तो मैंने फर्स्ट जो काम लिया था कंपनी के अंदर, हमने एक्सपोर्ट्स तब तक हम नहीं करते थे, और मेरा जो फर्स्ट अप्रोच था कंट्री को एक्सपोर्ट्स में हमारा ब्रांड को लेके जाने का था। तो मैं कहूँगा मेक इन इंडिया का जो टैग आज हम लोग बहुत प्राउडली जो महसूस करते हैं, और आज मुझे बताते हुए बहुत खुशी होती है कि हम पूरे मिडल ईस्ट, गल्फ़ और अफ्रीकन कंट्रीज़ में, काफ़ी हद तक अफ्रीकन कंट्रीज़ में ना बस कि ये मेक इन इंडिया का label, but made in India का लेबल जो ब्रांड वीआईपी है हमारा, ये हम अक्रॉस द बोलते हैं कि गल्फ़ कंट्रीज़ तक रिप्लेस कर चुके हैं काफ़ी कोरियंस एंड जापानीज़ ब्रांड्स को।
सर, फ्यूचर एंडेवर्स की बात करें, कंपनी के लिए आपने आगे का किस तरह से प्लान लेआउट किया है, क्या है फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स?
फ्यूचर में मेरे ख्याल से कंपनी को और बड़ा करने के लिए जो हमारी पूरी ख्वाहिश है, हम हम कहते हैं कि एक हम अवतार ग्रुप करके हम अपने कंपनी में फॉर्म करते हैं।
जो एक विज़न हमने देखी है और जो एक मिशन की तरफ हम काम करते हैं, उसमें हर चैनल हर चैनल बोला तो या तो फिर वो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल हो या वो होलसेल चैनल हो या मॉडर्न ट्रेड चैनल हो, ई कॉम जो बहुत ही एक आज के डेट में बढ़ता हुआ चैनल है इंडिया में, या रिटेल इंडस्ट्री, हर चैनल में ये वीआईपी स्प्रेड करे और हर हर घर में, मतलब कि किसी के भी वार्डरोब में जैसे हम जाए तो वीआईपी हर वार्डरोब में इंडिया में होना ज़रूरी है। दिस इज़ व्हाट हम उस दौर पे जा रहे हैं। हमारी कंपनी की एक स्ट्रेंथ रही है ब्रांड्स क्रिएशन, जबकि हमने वीआईपी क्रिएट किया है एक मॉडर्न और क्लासिक पर्सनालिटी के लिए। ज़रा उस हिसाब से हमारा फ्रेंची जो है एक मोर यूथफुल ब्रांड है। उस तरह से एक लेडीज़ वेयर के लिए हमारे पास ब्रांड आता है फीलिंग्स, और किड्स के लिए ब्रैट, और होलसेल चैनल में तो हम हम लोग जो लीडर करके एक हमारे होलसेल चैनल का ब्रांड है। तो इस तरह से हम मल्टी ब्रांड्स के द्वारा हम हम जो एक ग्रोथ विजन प्लान कर रहे हैं वो पूरे आगे प्लान कर रहे हैं उसको।
लेकिन सर, ग्रोथ विजन के साथ साथ और मल्टी ब्रांड्स होने के साथ साथ आज के ज़माने में कंपटीशन दिन ब दिन जब बढ़ता जाता है, फास्ट फैशन की हम बात करते हैं वो बढ़ता जा रहा है, और खैर इनर वेयर तो फैशन से ज़्यादा एक नेसेसिटी की चीज़ है हर किसी की लाइफ में, तो ऐसे में कंपटीशन के बीच में how do you ensure कि क्वालिटी जो पहले जितनी अच्छी थी, लोगों का ट्रस्ट था, वो ही आगे तक मेंटेन रहे?
कंपटीशन की बात करें तो मैं कहूँगा कि जब हमने पहले लॉन्च किया था तभी भी कंपटीशन रहती थी। आज ज़्यादा कंपटीशन मेंस अंडरगारमेंट सेगमेंट में काफ़ी ब्रांड्स आ चुके हैं, इंटरनेशनल और डोमेस्टिक भी। तो शेल्फ स्पेस की इश्यूज आती है और वो शेल्फ स्पेस के लिए बहुत से सारे ब्रांड्स फाइट करते हैं और उसके लिए राइट प्रोडक्ट, और जिसकी कहते हैं हम लोग हमेशा हमारी कंपनी में इनोवेशन के लिए जाने जाते हैं और इनोवेशन के तौर पे हम लोग देखते हैं कि नीड क्या है कस्टमर की। तो बहुत सारी नीड आइडेंटिफाई करने के बाद, रिसर्च करने के बाद राइटफुल प्रोडक्ट को हम लेके आते हैं, जिसकी वो प्लेसमेंट हम लोग फिर ईजी तरह से हम लोग उस रिटेल शेल्फ में कर पाते हैं। हालाँकि तौर पे अभी एक, एक जो हमने नई लेटेस्ट हमारी जो इनोवेशन है जो हम ला, लाना चाहते हैं इज़ ब्रांड फॉर यूथ, क्योंकि आज हम देखेंगे तो यूथ के लिए कोई ब्रांड इस तरह से मौजूद नहीं है, तो हम उसको फ्रेंची को और यूथफुल बनाने के लिए और हम यंगर बनाने के लिए उस, उस तरह के प्रोडक्ट्स लेके आते हैं।
तो sir, VIP clothing limited 51 years old company है, तब से यहाँ पर इसका नाम है, ब्रांड का नाम है, लेकिन आज के समय में आज के लोगों के साथ, खासकर यूथ के साथ रेलिवेंसी बनाए रखने के लिए कंपनी क्या कर रही है?
हमारे जितने भी ई कॉमर्स के जो प्लेटफॉर्म है और ई कॉमर्स को एक बहुत ही अलग तरीके से देखने के लिए जो पूरी टीम है, कंपनी ने रिसोर्सेज उसके लिए भी हायर की है और इसको पूरे इसमें मार्केटिंग डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर या फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और बाकी के सारे जितने भी सोशल मीडिया के जो प्लेटफॉर्म्स हैं इसके ऊपर एडवर्टाइजमेंट करना या रीच यूथ को उस तरह से वहाँ जहाँ पे यूथ आज के डेट पे हुक है, वहाँ पे वो हमको पहुँचने के लिए कंपनी पूरी एफर्ट्स ले रही है और इसे बिग प्लेटफॉर्म की तरह से, कि मैंने कहा ना जिस, जिस तरह से अलग चैनल्स बाकी के चैनल्स है, ई कॉम को भी हम एक बड़े मात्रा में इस डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर द्वारा देख रहे हैं।
सर, आपकी कंपनी इतने समय से मार्केट में है, अच्छा खासा एक नाम है, लीडर्स के तौर पर आपको देखा जाता है, तो जाहिर सी बात है बहुत सारे अवार्ड्स के साथ, सम्मानों के साथ कंपनी को नवाजा भी गया है। आ, किस तरह के अवार्ड्स मिले हैं कंपनी को, कुछ बताइए।
राइट फ्रॉम 71 मेरे ख्याल से अवार्ड की लिस्ट कहने जाऊंगा तो बहुत लंबी है। Brand of the year awards continuous हमें काफ़ी ईयर तक मिल, मिलते गया है। Retail icon of the year का अवार्ड हमें मिलते गया है। uh, उसके बाद बोलते हैं ना कि एडवर्टाइजमेंट के ऊपर हमें काफ़ी अवार्ड्स मिले। हमारी एक वन ऑफ द एडवर्टाइजमेंट्स जो uh, मैं कहूँगा कि कंट्री में बैन भी की थी uh, जब हमने लॉन्च की थी, फ्लाइंग अंडरगारमेंट्स के ऊपर एक फ्रेंची एक्स की एडवर्टाइजमेंट थी, उसे इंडिया में उसे बैन किया था, बट फार ईस्ट एशिया में उसे बेस्ट अवार्ड का, उस एडवर्टाइजमेंट को भी हमें बेस्ट अवार्ड उस टाइम मिला हुआ है। तो ऐसे कहीं बोलते हैं ना अनलिमिटेड अवार्ड्स कंपनी ने और कंपनी के इंडिविजुअल्स जो रिकग्नाइज हुए इंडस्ट्री में, सभी को अवार्ड मैं कहूँगा कि लिस्ट बहुत N N N number of list हमारे पास अवार्ड्स के लिए।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
Thank you.
तो ये थे कंपनी के सीएमडी मिस्टर सुनील पठारे। यहाँ रुकना एक छोटे से ब्रेक के लिए, लेकिन आप कहीं मत जाइएगा क्योंकि ब्रेक के बाद हम बात करेंगे कंपनी के डायरेक्टर मिस्टर कपिल पठारे से। आप देखते रहिए Voice What presents inspirational brands and leaders make in India. Break के बाद आपका स्वागत है Voice What presents inspirational brands and leaders make in India में। अब हमारे साथ हैं VIP Clothing Ltd के डायरेक्टर मिस्टर कपिल पठारे, जो कि जाने जाते हैं कंपनी में लगातार हो रहे एडवांसमेंट्स के लिए। तो चलिए उनसे जानते हैं कैसे उन्होंने कंपनी के डायनामिक्स को बदला। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
सबसे पहला मेरा सवाल आपसे ये है कि आप VIP Clothing Ltd से मात्र 21 साल की उम्र से जुड़ गए थे और तब से आपका ध्यान इनोवेशंस पे है, तो ये इनोवेशंस क्या थे और कैसे इन्होंने कंपनी को और स्ट्रॉन्ग बनाया?
इनोवेशंस की बात करें तो वीआईपी हमेशा पहले से आगे चलता आ रहा है। मुझे याद है कि जिस तरह कंपनी की जब शुरुआत हुई तो वीआईपी एक मात्र ऐसी कंपनी है जिन्होंने अंतर्वस्त्रीय के कैटेगरी में पहला विज्ञापन नेशनल टेलीविज़न के रूप में आया था। ये एक इनोवेशन की शुरुआत हुई। मैंने जब कंपनी की डोर संभाली तो बैकवर्ड वर्टिकल इंटीग्रेशन जो मैन्युफैक्चरिंग में बहुत अहम हिस्सा माना जाता है, इसे हमने बदलने की कोशिश की। हमने इनोवेशन के दौर पे कटिंग मशीन्स हमारी जो कहलाती है, हमने वो इटली से और फ्रांस से हमने इंपोर्ट किया।
और आज ये सारे मशीन्स हमारे फैक्ट्री में लगी हुई है, जिससे मात्र मैन्युफैक्चरिंग एफिशिएंसी में और भी बदलाव आया है। इनोवेशन के लिए कंपनी हमेशा मानी गई है और आगे भी हम ऐसे कई इनोवेशंस कंपनी में लाते जाएंगे।
तो सर, कोविड जैसे मुश्किल वक्त में कंपनी के अपग्रेडेड होने की वजह से कंपनी को कितना फ़ायदा मिला, कितना लाभ मिला?
जब राह कठिन हो जाए तो आउट ऑफ बॉक्स सोचना बहुत ज़रूरी होता है। ऐसे ही कठिन परिस्थिति कोविड के दौरान आ, सभी लोग को देखने को मिली और ऐसे वक्त में जब कोविड का संक्रमण ये पूरे विश्व में आ गया तो हमें भी कुछ सोचना पड़ा। हमारे फैक्ट्रीज़ में हमारे जो 200 से 300 लोग जो वर्कर्स रहते हैं, हमने पूरी तरीके से उन्हें अपने घर पहुंचाने पहुंचाने का काम किया। लेकिन कुछ कारण से जो बॉर्डर्स सील हो गई थी, जैसे कि हमारे कुछ लोग केरला साइड में या आंध्रा में रहते हैं, लेकिन बॉर्डर्स बंद होने के कारण वे अपने घर जा नहीं सके। ऐसे वक्त में उनके परिवार और उनके जो फैमिलीज़ थे वो बड़ी बड़ी चिंता में आ, उनके साथ आ, हमारे साथ काफ़ी कॉन्टैक्ट्स में रहे। लेकिन हमने उनके लिए जो कंपनी के भीतर जो गेस्ट हाउस फैसिलिटी है वो सारे वर्कर्स को हमने फैक्ट्री में रखा। ना जस्ट उन उन्हें स्टे, लेकिन उनके लिए खाना भी हमने आयोजित किया। हमने इनोवेशन के दौर पे वीआईपी मास्क को भी लॉन्च किया उन्हीं लोगों से जो हमारे फैक्ट्री में रह रहे थे। मेरे हिसाब से एक साथ एक सिर्फ एक कंपनी के वो एम्प्लॉयज़ नहीं थे, लेकिन एक नागरिक होते हुए हमने उनके लिए जो ख्याल किया, उसी प्रकार उन्होंने भी कंपनी के लिए रेसिप्रोकेट किया और वीआईपी मास्क का लॉन्च हो गया।
बिल्कुल, मतलब आपने अपनी प्रोफेशनल एक्सपीरियंसेस को और पैशन को बहुत अच्छे से मिक्स किया है, उनका मेल किया है। सर, VIP Clothing Ltd 50 साल से भी ज़्यादा पुरानी कंपनी है और कंपनी को कई तरह के सम्मानों से भी नवाजा गया है, चाहे वो मोस्ट एडमिरेबल ब्रांड्स की बात हो या मोस्ट ट्रस्टेड ब्रांड्स की, तो इस पे आपका क्या कहना है?
देखिए, 50 साल कंपनी, 50 साल की ये जर्नी एक बहुत अहम जर्नी माना जाता है और इसका श्रेय मैं देना चाहूँगा हमारे कंपनी के बिगेस्ट पिलर्स को, जो हमारे कस्टमर्स है, जो हमारे कंपनी के एम्प्लॉयज़ है, हमारे व्यापारी मित्र है, जो हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स, हमारे होलसेलर्स, हमारे सप्लाई चैनल पार्टनर्स और इसके साथ साथ बैंकर्स भी है और बहुत इंपॉर्टेंट हमारे शेयर होल्डर्स, इन्वेस्टर्स, जिन्होंने ये कंपनी के 50 साल की जर्नी में सहभागी हुए हैं और उनके साथ साथ ये कंपनी आगे बढ़ी है।
कंपनी के हमेशा जो विनिंग ट्रेड्स है, जो हमारे फाउंडर्स कंपनी के कहते आए हैं और वो निभाते आए हैं, वो है कंपनी एक बहुत बड़ी एक ट्रस्टेड इंडियन ब्रांड है। एक इंडियन ब्रांड जो केवल Make in India कॉन्सेप्ट को आगे ग्लोबल प्लेटफॉर्म को लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं। और हमारे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी का भी ये सिद्धांत है कि Make in India कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाया जाए।
सर, एक और बहुत अहम सवाल मेरा कि कंपनी के और फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, किस तरह से और एक्सपैंड करने के बारे में सोच रहे हैं?
राइट now हम बात करेंगे तो रिटेल एक बहुत बड़ा चैनल बन चुका है भारत में, और जहाँ तक ऑर्गेनाइज्ड रिटेलिंग का सवाल है तो मेरे हिसाब से ये आगे चलते हुए बहुत अहम हिस्सा बनने वाला है कंपनी के लिए। और हम बात करेंगे इसी स्टोर के बारे में जो वीआईपी इनर स्टोर्स कहलाते हैं। हमने ये स्टोर्स की शुरुआत की थी पाँच साल पहले, जब हमने कल्याण में पहला स्टोर का लॉन्च किया था। कल्याण इसलिए क्योंकि हमारा पूरा बेस कल्याण से है, हमारे फाउंडर्स कल्याण से है, मेरा जन्म कल्याण से है, तो इसी की शुरुआत हमने कल्याण से की थी। और आगे चलते हुए वीआईपी इनर्स जो कंपनी के सारे प्रोडक्ट्स हम एक ही स्टोर के अंदर, यानी कि वन स्टॉप सोल्यूशन कस्टमर्स के लिए हम ला रहे हैं। और हालांकि हमने ये स्टोर केरला में भी लॉन्च किया है फ्रेंचाइजी के रूप में, और आगे चलते हुए हम तीन साल में इसे सौ स्टोर्स फ्रेंचाइजी के लिए लॉन्च करने वाले हैं। तो ये प्लान है कि आगे हम रिटेलिंग को और बढ़ावा देंगे और वीआईपी इनर स्टोर्स को भी और आगे बढ़ावा लेंगे।
सर, आपकी जो फैक्ट्री है VIP Clothing Ltd की फैक्ट्री तमिलनाडु में है, उसके बारे में थोड़ा बताएं, वहाँ पे किस तरह से काम होता है, कितनी बड़ी फैक्ट्री है?
तमिलनाडु जो एक होजरी हब का बेस है, थिंगलूर जो कोयम्बत्तूर से करीबन एक घंटे की दूरी पे है, वहाँ पे हमारा फैक्ट्री का बेस है। बीस एकड़ की जो एरिया है उसी के अंदर फैक्ट्री पूरी बेस्ड की हुई है और फैक्ट्री के अंदर हमारे करीबन 1200 से 1500 वर्कर्स काम करते हैं। एक अहम बात यह है कि सारे जो वर्कर्स हैं वो जो हमारे जो ऑपरेटर्स हैं जो मशीन के ऊपर बैठते हैं स्टिच करने के लिए, ये सारे महिलाएं वर्कर्स हैं। यानी वुमेन एम्पावरमेंट को भी हम बहुत बड़ा बढ़ावा देते हैं। और फैक्ट्री के साथ साथ वहाँ पे हमारी जो टाउनशिप है जहाँ पे 200 से 300 हमारे जो ऑपरेटर्स रहते हैं और साथ में हमारे जो एम्प्लॉय जो स्टाफ है वो भी फैक्ट्री के अंदर टाउनशिप स्टे में रहते हैं। तो मेरा कहना यह है कि एक एक इंटीग्रेटेड सेटअप फैक्ट्री जहाँ पे कम्प्लीटली ऑटोमाइजेशन जो पूरी गारमेंटिंग से लेके फिनिश प्रोडक्ट तक और वहाँ से फाइनल डिस्पैच उसी फैक्ट्री से होती है।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। हम उम्मीद करते हैं आपकी कंपनी इसी तरह बढ़ती रहे, आपका कस्टमर बेस और ग्रो होता रहे और इनोवेशन टेक्नोलॉजी का मेल करके आप इसी तरह कंपनी को आगे ले जा सकें।
Thank you very much.
तो ये थी VIP Clothing Ltd की इंस्पिरेशनल स्टोरी। हमारे आज के episode Voice What presents inspirational brands and leaders make in India में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।